आज हम अपनी geography के क्रैश कोर्स की सीरीज़ के अगले चैप्टर में पहुंच गए हैं और आज हम पढ़ने वाले हैं भारत की नदियों के बारे में, और ये हम डिटेल में अलग-अलग करके पढ़ेंगे नदियों को। तो आज हम स्टार्ट करेंगे हमारी गंगा नदी के साथ और ऐसे अलग-अलग करके सारी नदियों को हम कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। और आप बस इस वीडियो को ध्यान से देखते रहिए और अपने माइंड में मैप को ना सेट करने की कोशिश कीजिए। सारी चीज़ें आपके माइंड में ना बहुत अच्छे से क्लियर होती जाएंगी, बस आप इसको सेट कीजिए। आप जैसे सामने देख रहे हैं ये ना गंगा का पूरा मैदान है, ठीक है। जितना भी आप ये देख रहे हैं ना, ये पूरा अपना गंगा का मैदान है। ये, ये गंगा यहाँ उत्तराखंड से निकल रही है और ऐसे जा रही है और ये बंगाल की खाड़ी में गिर रही है आके। इसमें बहुत सारी इसकी देखो सहायक नदियाँ मिल रही होंगी आके, यमुना भी है और सारी बहुत सारी नदियाँ हैं, ब्रह्मपुत्र भी है। तो इन सबको ना हम डिटेल में स्टार्ट करते हैं एक एक करके, ताकि हमें और अच्छे से समझ में आए। तो एक बात आप सोचिए कि कोई भी चीज़ को हम अच्छे से समझने के लिए नदी को तो स्टार्ट कहाँ से करना पड़ेगा, जहाँ से वो नदी निकलती है ना, उत्तराखंड में से निकलती है ये, तो हम गंगा को वहाँ से स्टार्ट करेंगे। फिर हम मैदानों में बढ़ते हुए चलेंगे और जो जो रिवर मिलती जाएगी उसके बारे में साथ-साथ पढ़ते जाएंगे और धीरे-धीरे पूरी की पूरी रिवर को कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। तो अभी हम, मैं ना इस मैप को पूरा जहाँ से ये निकल रही है ना, जैसे यहाँ से निकल रही है उत्तराखंड में से, उस जगह पे जूम आउट करके लेके चल, जूम इन करके लेके चलता हूँ आपको मैं उस जगह के ऊपर, ठीक है। देखो ये इस तरीके से है उत्तराखंड में जहाँ से ये निकलती है ना गंगा, कुछ इस तरीके से दिखता है वहाँ पे। हाँ, ग्लेशियर आपको पता होगा, ग्लेशियर क्या होता है, बहुत सारी बर्फ़ जमी होती है बहुत ज़्यादा मात्रा में, वो पिघल पिघल के ही तो नदियाँ हमारी चलती हैं। तो ना उत्तराखंड में चार ग्लेशियर हैं, यमुनोत्री, गंगोत्री, केदारनाथ और बद्रीनाथ। इन चारों के नाम आपने सुने भी होंगे, ठीक है। तो यमुनोत्री ग्लेशियर है, यहाँ से अपनी यमुना नदी निकलती है और ये आगे चली जाती है और ये आगे जाके गंगा में ही मिलेगी वैसे, पर ये यमुनोत्री से निकलती है, ठीक है। अब बचे तीन। तो जो मेन जो गंगा है ना, वैसे देखा जाए जो मेन गंगा नदी है वो निकलती है गंगोत्री से, और गंगोत्री में भी कौन सा है, गोमुख। गंगोत्री के गोमुख, गंगोत्री में गोमुख नाम की जगह है, वहां से निकलती है ये, ठीक है। और इसका नाम एक बात और समझ के चलिए आप, जैसे ये यहाँ से निकली ना बद्रीनाथ में गन-, गोमुख से निकली, तो इसका नाम गंगा नहीं होता है। आप इस चीज़ को बहुत ध्यान से समझिए, बहुत छोटे छोटे क्वेश्चन आते हैं यहाँ से। जो गंगोत्री से नदी निकलेगी ना, उसका नाम है भागीरथी।
ठीक है, ये भागीरथी नदी है। केदारनाथ से निकलती है मंदाकिनी, ठीक है, और बद्रीनाथ से निकलती है अलकनंदा। ये जो ब्लू दिख रही है ना पूरी की पूरी, ये सारी अलकनंदा नदी है। ये मेन है ना, ये पूरी अलकनंदा नदी है, ठीक है। बद्रीनाथ से निकल रही है अलकनंदा नदी, जो पूरी आपको दिखाई दे रही होगी। तो हम ना बद्रीनाथ से स्टार्ट करते हैं चीज़ों को जोड़ना। और ये जो आपको पांच दिख रहे होंगे गोले, एक दो तीन चार पाँच, ये ऐसे पॉइंट्स हैं जहाँ पे ना ये नदियाँ आके मिलती हैं इनके ऊपर। ये वो वाले पॉइंट्स हैं और नदी मिलती हैं जिनके ऊपर, ठीक है। तो जैसे कि अपनी अलकनंदा स्टार्ट होती है बद्रीनाथ के ऊपर से, ठीक है। ये अपनी नीचे आई थोड़ा अलकनंदा, याद रखिए बद्रीनाथ से चली अलकनंदा, तो इसमें एक नदी आके मिली धौली गंगा, ठीक है। और ये जहां पे मिली उस पॉइंट का नाम हुआ विष्णु प्रयाग। विष्णु प्रयाग, धौली गंगा, विष्णु प्रयाग। मैं साथ साथ ना आपको एक ट्रिक भी बताता चलूंगा, वो एक बार मैं बताता हूँ। ये प्रयाग है ना, ये जैसे विष्णु प्रयाग, फिर इसके आगे अलकनंदा और आगे चली, ये दोनों मिल गई और अलकनंदा ही नाम रहा अब इनका। धौली गंगा खत्म होगी ना इसके अंदर मिलके। अब एक नदी मिलती है नंदाकिनी, नंदाकिनी इस नदी मिली इसके अंदर, ठीक है। तो और उसके बाद एक और नदी मिलती है पिंदर नदी, पीर गंगा भी बोलते हैं इसको, पिंदर गंगा, इसको ना पीर गंगा भी बोलते हैं। ये जो इस जगह पे मिलेगी ये, और इसका नाम है कर्णा प्रयाग। पीर गंगा का नाम है, जहाँ पीर गंगा और अलकनंदा जहाँ मिल रही हैं, इस जगह का नाम है कर्णा प्रयाग। और फिर ये आगे चल पड़ी, अभी भी इसका नाम अलकनंदा ही है। और अब ये यहाँ पे आके इसमें कौन सी नदी, मंदाकिनी, देखो केदारनाथ से निकली मंदाकिनी, वो भी आके इसके अंदर मिल गई अलकनंदा के। और ये जहाँ पे दोनों मिली उस जगह का नाम है रुद्रप्रयाग, फिर भी इसका नाम अलकनंदा है। ये और आगे चलती है और फिर इसमें आके मिल निकलती है, उधर से आती है भागीरथी, गंगोत्री से निकल के भागीरथी नदी। और जब ये दोनों जिस जगह पे मिलती हैं इस जगह का नाम है देव प्रयाग। और फिर यहाँ से आगे इसका नाम गंगा पड़ जाता है। जब भागीरथी और अलकनंदा मिलती है ना आके इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे भागीरथी और अलकनंदा मिली हैं, तब जाके देखो ये उधर से भागीरथी आई, उधर से अपनी ये अलकनंदा आई, तब इस इसका नाम यहाँ पे गंगा पड़ा। और आगे जाके अब यहाँ से इसका नाम गंगा है और आगे पूरा गंगा नाम से ही जाएगी ये आगे लास्ट में, लास्ट में जाके बदलेगा नाम, वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो इसको आप एक बार अच्छे से ना डिटेल के साथ समझिए, क्योंकि ये जो पॉइंट है यहाँ से क्वेश्चन पक्का बनना है। गंगा पे क्वेश्चन आएगा तो इसमें क्या पूछ सकते हैं, या तो इनके नाम पूछेंगे भाई इनमें से कौन सी नदी कहाँ से, यमुनोत्री से यमुना निकलती है, गंगोत्री से गंगा निकलती है, भागीरथी निकलती है वैसे तो, पर गंगा का मेन यही माना जाता है। गंगोत्री में गोमुख नाम की जगह, केदारनाथ से मंदाकिनी निकलती है अपनी, ठीक है। इसमें केदारनाथ में बाढ़ आई थी ना कुछ साल पहले, तो मंदाकिनी नदी ने ही रुद्र रूप धारण किया था, तब आई थी। और बद्रीनाथ से निकलती है अलकनंदा। एक तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। दूसरा क्या क्वेश्चन पूछते हैं, ये जो पांच प्रयाग दिख रहे होंगे आपको, एक दो तीन चार पांच, इन पांचों के क्वेश्चन आते हैं कि कौन से प्रयाग पे कौन सी कौन सी नदी मिलती है। तो आप मोटा मोटी मैं आपको थोड़ी सी एक ट्रिक बताता हूँ, मतलब हल्की फुल्की ट्रिक है, उससे थोड़ा आसानी होगी याद करने में। जैसे कि भागी, भाग भगवान, भय से भागीरथी है ना, भय से, तो भय से भगवान होता है, तो भगवान और देव थोड़ा कॉम्बिनेशन बैठ रहा है ना दोनों का, भय से भागी और भय से ही भगवान, भागीरथी भगवान तो देव। और अलकनंदा तो सब में कॉमन है क्योंकि सारी अलकनंदा में आके मिलेंगी। तो देव प्रयाग पे कौन सी हुई आप याद रख सकते हो, जैसे देव आए तो भय से भगवान भागीरथी, तो देव प्रयाग पे भागीरथी और अलकनंदा मिल गई। उसी तरीके से रुद्र प्रयाग की ट्रिक बनाते हैं हम। रुद्र प्रयाग, एक तो अलकनंदा कॉमन है, दूसरी देखो मंदाकिनी, मंदी, ये नदी मंदी आई पर फिर भी इसने नाम इसका मंदी है पर इसका काम इसके अपोजिट है, रुद्र रूप धारण कर लेती है, बाढ़ आ जाती है इसमें, बहुत खतरनाक आती है मंदाकिनी, नाम नाम मंदाकिनी रखा है, चलती है रुद्र रूप से। तो अलकनंदा और मंदाकिनी जहां मिलेंगी वो है रुद्रप्रयाग। इसके बाद पीर गंगा, पिंडर गंगा है इंग्लिश में, इसको हिंदी में पीर गंगा बोलते हैं इसको। तो पीर आपने सुना होगा, पीर होते हैं देवता, पीर पूर, ये भगवान टाइप नहीं होते पीर ऐसे। तो ऐसे आप फीलिंग लीजिए कि पीर हम पे कृपा करो, कृपा करना, पीर हम पे कृपा करना, पीर, पीर गंगा, पीर हम पे कृपा करना, करना, करना प्रयाग पे पीर और अलकनंदा। और धौली गंगा मिली अलकनंदा में, देखो धौली गंगा के मिली अलकनंदा में, तो आया विष्णु पराग। तो धौली विष्णु जी जो लेटे रहते हैं, देखा होगा आपने एक सांप के उसके ऊपर, और बहुत सारी अप्सराएं उनके आसपास लेटी होती हैं, आपने फोटो में देखा होगा कई बार। जो धोली अपने वाइट को बोलते हैं ना, धोला, सुना होगा, कुछ बच्चे समझ पा रहे होंगे। तो धोली धोली अप्सराएं विष्णु जी के पास लेटी रहती हैं, विष्णु प्रयाग, धोली गंगा और विष्णु। आई होप ये ट्रिक आपको थोड़ा हेल्प कर रही होगी, इसका मैं आपको दोबारा भी रिवाइज करवा दूंगा। जैसे कि <clears throat> देव प्रयाग, तो देव भगवान, आप ना ये रिवाइज कर लीजिए एक बार देख के, I am sure ये चीज़ आपको पक्का हेल्प करेगी। सो, अभी देखो यहाँ से सारी नदी निकल ली और यहाँ पे इसका नाम हो गया है अपना गंगा। तो इस चीज़ को याद रखिए, अब ये गंगा नाम से आगे बढ़ रही है। अब हम आगे चलते हैं, जैसा आपको दिखा रहा है हमने यहाँ से तो पूरा क्लियर कर लिया जहाँ से निकल रही है। अब ये आगे आती जाएगी और इसको हम अच्छे से समझते जाएंगे कहाँ कहाँ जा रही है। तो इसका हम एक और मैप लेके चलते हैं और ढंग से समझने के लिए, जिसमें अभी देखो गंगा गंगा के बारे में बताया गया है ओनली, और इसमें कुछ भी नहीं है, ठीक है। <clears throat> तो देखिए यमुना आई थी ना यमुनोत्री से, याद हो आपको, है ना। तो देखो ये यमुना आ रही है यहाँ से, साथ साथ कलर चेंज करता हूँ मैं। ये देखो यमुना आ रही है ना, साथ साथ ये आ रही है, देखो यमुना नदी, यमुना ये आके यमुना यहाँ पे इलाहाबाद है, इलाहाबाद में आके, यूपी के इलाहाबाद में आके यमुना नदी गंगा में मिल जाती है। एक ये बात आप याद रखो। अब देखना कुछ नदियां ना यमुना में आके मिल रही हैं, है ना, यमुना में आके मिल रही हैं, चंबल, सिंध, बेतवा, टोन, सोन, है ना। कुछ ऊपर से आके मिल रही हैं, गंडक, घाघरा और गोमती और कोशी, इन्हीं के बारे में तो हमें पढ़ना है, तो गंगा नदी का सारा हो जाएगा और इनके बारे में ही तो क्वेश्चन आते हैं हमारे। सो लेके चलते हैं। गंगा जैसे ही पहाड़ों से निकलेगी ना, तो सबसे पहले क्या होगा, वो सबसे पहले पहाड़ों से फिर मैदानी भाग में आएगी, तो सबसे पहले आता है हरिद्वार। हरिद्वार में सबसे पहले पहुंचती है वो। आप है ना शहरों के नाम याद रखा करो, कौन सी नदी के किनारे कौन सा शहर है, ये पूछा जाता है एग्जाम में। और कौन कौन से स्टेट में जाएगी, पहले उत्तराखंड में, फिर यूपी में, फिर उसके बाद बिहार में, जैसे पटना भी पड़ता है ना वो गंगा के किनारे, फिर झारखंड में चली जाएगी, उसके बाद वेस्ट बंगाल में चली जाएगी और उसके बाद बांग्लादेश में चली जाएगी। तो एक दो तीन चार पांच ऐसे स्टेट हैं जिनसे गंगा होके निकलती है और एक फिर बांग्लादेश में चली जाती है। तो ये पॉइंट भी आप याद रखिए, ठीक है। अब हम आगे चलते हैं। जैसे कि गंगा देखो चलती रही चलती रही, यहाँ पे आ रही है गंगा, तो सबसे पहले इसमें यमुना आके मिली। सबसे पहले कौन सी आके मिली, यमुना नदी। कहाँ पे, इलाहाबाद के अंदर। उसके आगे चलते हैं तो आपको दिखाई दे रही होगी गोमती नदी, है ना। सबसे पहले हम जो ऊपर से नदियां आ रही हैं उनका ही पढ़ लेते हैं। तो उसके बाद आके मिली गोमती, और ये गोमती नदी है ना, इसके किनारे ये पीलीभीत से निकलती है। पीलीभीत यूपी में एक जगह है पीलीभीत नाम की, वहां से ये निकलती है और ये अब आके मिली है पीलीभीत से आके और गंगा नदी में मिल गई है। और इस गोमती नदी के किनारे लखनऊ शहर बसा है। गंगा नदी के किनारे कौन सा शहर बसा है, लखनऊ। और ये ना वाराणसी के आसपास आके मिलती है। वैसे वाराणसी भी गंगा नदी के किनारे बसा हुआ है। एक और नदी है देखो, घाघरा नदी। ये घाघरा नदी दिख रही होगी आपको ना। ये घाघरा नदी भी अपनी इधर गंगा में आके मिलती है। और घाघरा नदी की एक और बात बताता हूँ आपको, आ, ये अपना यूपी, यूपी में है घाघरा, ये तो आपको क्लियर होगा। और इसके ऊपर क्या है, शारदा दिख रही होगी ना, इस ये है देखो घाघरा पूरी, पहले तो ऊपर से है घाघरा नदी, अकेली घाघरा का देखते हैं अभी, औरों का ऐसे कंफ्यूजन नहीं करना है। और आप ना इसका डायग्राम बना के रखिए अपनी कॉपी के अंदर अच्छे से, तब जाके क्लियर होगा, बार बार देखोगे। जैसे देखो ये घाघरा नदी थी, ये आके गंगा में मिल गई यहाँ पे, है ना, गंगा के अंदर मिल रही है घाघरा, अकेली इस पे ध्यान दो। और एक ये नदी है शारदा, ये भी तो घाघरा में आके मिल रही है, घाघरा की सहायक नदी हुई ना, तो ये घाघरा नदी की जो सहायक है ये शारदा, इसको काली गंगा भी बोला जाता है। काली गंगा ये उत्तराखंड से निकल के आई है काली गंगा, और ये घाघरा में मिली और घाघरा आके मिल गई अपनी दोबारा से गंगा नदी के अंदर। इसके बाद एक नदी है ये नेपाल से निकलती है, गंडक, ऊपर नेपाल है ना, गंडक नदी, और ये गंडक नदी भी गंगा नदी में आके मिल गई है। और कहाँ पे आके मिली, बिहार के अंदर, याद रखिए बिहार के अंदर। एक और नदी है अपना अब यहाँ पे कोशी, ये भी नेपाल से निकली है और ये आके मिली बिहार में ही गंगा नदी के अंदर। और कोशी नदी की क्या खासियत है कि यहाँ पे ना हिमालय की ढाल है वो बहुत ज़्यादा तीव्र है, खड़ी ढाल है, तो ये बहुत ज़्यादा स्पीड से आती है बिहार के अंदर। और जैसे ज़्यादा बारिश होती है, कुछ भी होता है ना, इसमें इतना ज़्यादा पानी होता है इतनी स्पीड से कि ये अपना रास्ता भटक जाती है और नया रास्ता बनाने लगती है हर साल। तो इसकी वजह से अपना बिहार के अंदर बहुत ज़्यादा बाढ़ आए, आती है हर साल ऑलमोस्ट। तो इस नदी को बोला जाता है सोरो ऑफ बिहार, बिहार का शोक। बिहार का शोक कौन सी नदी को बोला जाता है, कोसी नदी को, इसीलिए बोला जाता है। तो ऊपर से जो जो नदी आ रही थी हमने क्लियर कर ली। इसके बाद ये गंगा अपना आगे चली गई बंगाल में, बंगाल का पोर्शन हम पढ़ेंगे अभी आगे। तो अभी हम पढ़ते हैं जो ये तो जैसे नदी ये उस साइड जा रही है ना, तो ये तो नदी की हुई राइट साइड, ये हुई लेफ्ट साइड, दाईं और बाईं, है ना। तो हमने लेफ्ट साइड का तो सब कुछ पढ़ लिया है, तो अभी ये तो ऊपर वाली थी लेफ्ट साइड की नदी। ऐसे क्वेश्चन आते हैं बोल के कि बाईं तरफ से मिलने वाली नदी इनमें से कौन सी है, दाईं में मतलब लेफ्ट साइड से कौन सी आके मिल रही है, ऐसे ऑप्शन दे देंगे चार कि इनमें से राइट साइड से आके मिलने वाली सहायक नदी कौन सी है। तो ये भी आप ध्यान रखिए, लोकेशन से ही सारी चीज़ें क्लियर होंगी, ऐसे आप कितनी नदियों का रटोगे। तो अभी हम दाईं तरफ की यानी कि राइट साइड से जो आके मिलेंगे ना, ये नदियां पढ़ेंगे। और ये आपने जैसे पठार पढ़ा होगा, तो जस्ट नीचे अपना यहाँ पे पठार ही तो है वो पूरा प्रायद्वीपीय भारत का पठार है ना। यहाँ पे जैसे विंध्याचल श्रेणी थी, मैकाल, अमरकंटक, वो सब थे, वो हमने पढ़े थे। तो उन्हीं से, उन्हीं पहाड़ों से निकल निकल के ही तो जा रही है नदी, ऐसे खुले में मैदान में से निकल के थोड़ी ना चल लेगी कोई नदी। तो स्टार्टिंग करते हैं हम जैसे यमुना मिल रही है तो हमें यमुना की सहायक नदियां देखनी पड़ेंगी, है ना, क्योंकि ये भी तो ओवरऑल फाइनली जाके ना गंगा में ही तो मिलेगी। तो ये देखो चंबल नदी है। चंबल नदी की खास बात, इस शहर के किनारे कोटा बसा हुआ है। कोटा नगर चंबल नदी के किनारे बसा है, ठीक है। और ये चंबल ना एमपी से आके, मध्य प्रदेश से आके और फिर इसमें अपनी यमुना नदी में मिलती है, ठीक है। और ये इसके बाद देखते हैं, ये चंबल की ना सहायक नदियां हैं, बनास, काली सिंध, ये प्रभाती। इनकी इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है बट फिर भी बता देता हूँ आपको ताकि थोड़ा क्लियर हो। आप चंबल पे फोकस करिए, चंबल आके मिलती है यमुना में और चंबल के किनारे बसा है कोटा शहर, ठीक है। और ये कहाँ पे मिलती है? इटावा। इटावा से 30-35 किलोमीटर आगे पीछे, इटावा यूपी में एक जगह का नाम है। एक नदी है सिंध, ये भी यमुना में आके मिलती है जो दो नंबर पे दिखाई दे रही है। एक नदी है बेतवा, ये इंपॉर्टेंट है, बेतवा और चंबल ना तो बहुत इंपॉर्टेंट है दोनों, बेतवा और चंबल। अब ये बेतवा नदी भी यूपी में जाके मिल जाती है यमुना नदी के अंदर, और ये बेतवा निकलती है मध्य प्रदेश में विंध्याचल श्रेणी से। विंध्याचल मैंने आपने पढ़ी थी ना, सतपुड़ा और विंध्याचल, ये उन विंध्याचल की पहाड़ियों से निकल के फिर यमुना में आके गिरती है और इसका नाम है बेतवा रिवर, ठीक है। बेतवा रिवर यमुना में जाके मिलती है। और ये है टोंस नदी, ठीक है। टोंस नदी को एक और नाम है इसका तमसा नदी, तमसा, तमसा, तमसा नदी, तमसा नदी, एक और नाम है इसका तमसा नदी, ये भी आप याद रखिए टोंस रिवर का। और ये बेतवा और टोंस है ना, इसके बीच में एक और रिवर है केन रिवर, केन, केन, ये भी याद रखिए आप, केन, केन नाम है उसका, केन, केन रिवर, ये भी अपनी यमुना में मिल जाती है। तो देखो यमुना में कौन सी मिली? चंबल, सिंध, बेतवा, केन और टोंस या तमसा नदी, ये सारी यमुना में मिली। और लास्ट में यमुना इलाहाबाद में, जहाँ पे प्रयाग है ना, अब इसका नाम भी प्रयागराज कर दिया, यहाँ पे आके अपनी जो यमुना नदी है इलाहाबाद में प्रयागराज में, ये अपनी जाके मिल गई है गंगा के अंदर। यमुना नदी जाके मिल गई यमुना के, यमुना मिल गई गंगा के अंदर, और इसका नाम अब गंगा ही हो गया। यमुना नदी यहाँ पे इसके अंदर ही मिल गई। तो अब ये और आगे चलेगी तो ऊपर वाली तो हमने पढ़ ली ना, गोमती, घाघरा, ये सब, तो और आगे चलेंगे तो यहाँ पे देखो आपको सोन रिवर दिखाई दे रही होगी। अब ये रिहंद है ना, ये इसकी सहायक नदी है, रिहंद सोन की ही सहायक नदी है। ये सोन नदी है ना, ये पूरी उधर से सोन नदी आ रही है, और ये रिहंद इसी की सहायक नदी है। और हटा देता हूँ, सोन रिवर के ऊपर फोकस करते हैं।
ये सोन रिवर दिखाई दे रही होगी, ये यहाँ से ना, ये देखो ये पूरा सोन रिवर है और इसके अंदर एक ये नदी आके थोड़ी मिल गई और एक ये आके मिल गई रिहंद। ये इंपॉर्टेंट है रिहंद। रिहंद है वो सोन नदी की सहायक नदी है। और सोन नदी की और थोड़ा एक और बता देता हूँ बात, जो अमरकंटक की पहाड़ियाँ पड़ी थी हमने, याद हो, ये अमरकंटक की पहाड़ियों से निकल के आई है सोन नदी और ये जाके मिलेगी गंगा के अंदर ही। सोन नदी गंगा के अंदर जाके मिल जाती है, ठीक है। ये बार बार पूछा गया है सोन नदी, इसको बहुत फोकस में लेके चलिए सोन नदी को, ठीक है। अब इसके आगे हम ऐसे चलते जाएंगे ना तो और चलिए और आगे, तो गंगा में से ही एक नदी निकल गई हुगली। हुगली नदी गंगा में से ही निकल गई एक, ठीक है, हुगली। और ये समुद्र में जाके अलग से गिर गई पहले ही इसमें से कट के। और हुगली नदी के किनारे क्या कौन बसा है? कोलकाता शहर बसा है हु-, इसके हुगली नदी के किनारे। और ये दामोदर है ना, ये भी हुगली की सहायक नदी है, ये हुगली में मिल जाती है और फिर ये दोनों अपना बंगाल की खाड़ी में गिर जाते हैं। और गंगा अपनी आगे ही चल रही है, हुगली इसमें से निकल ली जिसके किनारे ना कोलकाता बसा है, बट गंगा भी आगे ही जा रही है। और गंगा जब उसमें जाती है ना बांग्लादेश में, तब इसका नाम बदल जाता है और इसका नाम हो जाता है पद्मा। गंगा का नाम बांग्लादेश में जाके पद्मा रिवर हो जाता है, पद्मा। और ये पद्मा नदी के नाम से बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। और ऊपर से एक और नदी भी आ रही है, जैसे कि इसमें दिखाता हूँ आपको मैं, जैसे कि ये देखो इसमें आई ना बांग्लादेश में, यहाँ पे एंटर किया तो इसका नाम ये देखो पद्मा हो गया। और उधर से आई ब्रह्मपुत्र नदी है ना, और ब्रह्मपुत्र नदी जैसे ही बांग्लादेश में इसने एंटर किया इसका नाम जमुना हो गया। जमुना, यमुना नहीं जमुना, जमुना देखो लिखा भी हुआ है यहाँ पे जमुना। गंगा का नाम पद्मा बांग्लादेश में, ब्रह्मपुत्र का नाम जमुना, ये क्वेश्चन आता है। और ये दोनों मिलके पद्मा नदी के नाम से बंगाल की खाड़ी में गिर जाती हैं, दोनों की दोनों सुंदरबन का डेल्टा बनाती हैं, जो कि वर्ल्ड का सबसे बड़ा डेल्टा है। और डेल्टा क्या होता है, जब कोई नदी लास्ट में समुद्र में आके ऐसे फैल, जैसे पहले तो पतली सी आ रही है, फिर वो एकदम ऐसे फैल जाएगी ना स्पीड स्लो होने की वजह से, तो यहाँ पे डेल्टा बनाती है और अपने साथ लाई हुई मिट्टी वगैरह जो चीज़ें होती हैं ना वो यहीं पे छूट जाती हैं और पानी समुद्र में जाके मिल जाता है आगे। और यहाँ पे एक डेल्टा का निर्माण हो जाता है, बहुत ही उपजाऊ होता है डेल्टा, वन होते हैं यहाँ पे। तो ये ना यहाँ पे सुंदरवन का डेल्टा है, जहाँ पे गंगा और ब्रह्मपुत्र मिलके बनाती हैं सुंदरवन का डेल्टा है, दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा। और ये बांग्लादेश में पड़ता है, इसका कुछ पोर्शन अपना हाँ इसमें है वेस्ट बंगाल में पड़ती। देखो हुगली नदी के किनारे कोलकाता बसा हुआ है, यहाँ पे आपको दिख भी रहा। और ये दामोदर नदी आई और ये हुगली में ही मिल गई ना, और ये लास्ट में फिर बंगाल की खाड़ी में ऐसे गिर जाती हैं। तो ये हमारा कंप्लीट हो गया। आप इसको एक बार और देख लेंगे तो आपके लिए और बेटर होगा, ताकि आपके ना अच्छे से क्लियर हो सके। अब इस पे ना थोड़े एक दो क्वेश्चन भी कर लेते हैं हम, कुछ से क्वेश्चन, जिससे आपकी ना समझ थोड़ी और अच्छे से बने और किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं ये थोड़ा मतलब आपको आइडिया आ जाए। ये चीज़ मैंने ऐड की है जिससे कि आपका ना थोड़ा कॉन्फिडेंस आए चीज़ों में कि क्या आपने जो पढ़ा है वो सही पढ़ा है इस चीज़ के लिए, ठीक है। तो गंगा नदी का उद्गम स्थल कहाँ पे है? तिब्बत में ये तो नहीं है, जम्मू ये भी नहीं है, ये भी नहीं पढ़ा हमने। उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले में गोमुख के पास गंगोत्री ग्लेशियर से, एकदम सही जवाब इसका हो गया डी। एक देखो ये आ गया ना देवप्रयाग, और ये इसका मैंने क्वेश्चन की जगह मैंने इसका ये ही बना लिया है ताकि आपको ना चारों क्लियर हो बिना टाइम वेस्ट किए। देखो देवप्रयाग पे देव भगवान याद है ना, देव भगवान, अलकनंदा सब में कॉमन है, इसकी तो आप टेंशन ही मत लो, अलकनंदा को सबको कॉमन मान के चलो, ये प्रयाग है सारे। तो देख देव भगवान, रुद्र रूप कौन धारण करती है? जो मंदी गति से आती है, मंदाकिनी। कर्ण प्रयाग, कर्ण कौन करेगा? पिंडर पीर, पीर कृपा, कृपा करना, कर्ण, कर्ण प्रयाग पे है ना। और विष्णु के पास कौन बैठी रहती है? धोली धोली अप्सराएं, ठीक है। तो ये आप अच्छे से याद करिए। इसके बाद देखते हैं निम्नलिखित में से कौन सी नदी की सहायक नदी उत्तराखंड के पौड़ी गढ़वाल जिले में दूध टोला पर्वत से निकलती है और फर्रुखाबाद उत्तर प्रदेश के पास मिलती है। देखो कौन सी ऐसी सहायक नदी है गंगा की जो उत्तराखंड से निकल के यूपी में, यूपी में आके मिलती है। तो एक तो देखो अपनी यमुना है ना, वो तो इलाहाबाद में मिलती है जो उत्तराखंड से निकल के आती है, और तो हमने कोई नदी नहीं पढ़ी है ना। तो वो थी रामगंगा, जिसका नाम हमने वो लिया था ना, सॉरी रामगंगा नहीं, काली या <clears throat> शारदा रिवर, नहीं सॉरी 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 रामगंगा। ये रामगंगा नदी ना शारदा नदी में ही आके मिल जाती है बाद में, और ये नदी अपनी उत्तर, उत्तर प्रदेश में आके इसमें मिलेगी गंगा के अंदर, ठीक है। इस क्वेश्चन को एक बार ना मैं दोबारा भी चेक कर लेना आप, इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन है। और निम्नलिखित में से कौन सी गंगा की सहायक अमरकंटक पहाड़ से निकलती है? सोन नदी, कोई इसमें कंफ्यूजन नहीं है। गंगा की किस सहायक नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। और ये ना जितने भी क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ ये सारे प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं, ऐसे ही नहीं लेके आए इनको मैं। निम्नलिखित में से कौन सी नदी गंगा की सहायक नदी बाएं छोर पर नहीं मिलती? देखो आ गया ना क्वेश्चन, गंगा ऐसे जाती है, ये बायां छोर है ऊपर की साइड, ये दायां छोर है, लेफ्ट और राइट। तो बायां कौन सा हुआ? लेफ्ट वाला, ये बायां, तो इस पे से नहीं मिलती।
रामगंगा उधर से ही आती है, उत्तराखंड से अभी अभी आया था ना। कोसी ये नीचे से आती है, आपको याद हो, ये नहीं कोसी, सॉरी कोसी नदी भी तो ऊपर से ही आती है, बिहार का शौक है। महानंदा भी ऊपर ही आती है। और सोन नदी आपको पता होगा, सोन नदी याद है ना, ये अमरकंटक की उधर से निकल के इधर मिलती है, तो आंसर हो गया सोन नदी इसका। भारत का सबसे ऊंचा बांध यानी टिहरी बांध किस नदी पर, इन नदियों पे ना बांध होते हैं उन पे भी क्वेश्चन आता है। तो भारत का सबसे ऊंचा बांध है टिहरी बांध, वो किस नदी के ऊपर है, किस नदी पे है? भागीरथी नदी के ऊपर है वो बांध, ठीक है। और इसके बाद हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, जो गंगा नदी के प्रमुख स्थल जहां से गंगा नदी गुजरती है, कहाँ कहाँ से होके गुजरती है गंगा नदी? ऋषिकेश, हरिद्वार, कन्नौज, कानपुर, इलाहाबाद, वाराणसी, बक्सर, पटना, हाजीपुर, मुंगेर, साहिबगंज, मुर्शिदाबाद, पलासी, गंगा सागर, ये सारे शहरों के नाम है जहां जहां से गंगा नदी गुजरती है। इनमें से कई बार पूछ लिया जाता है क्वेश्चन। गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी के संयुक्त जलधारा को क्या कहते हैं? मेघना। ये आप हमने अभी नहीं किया था क्लियर, अभी मैं बता देता हूँ। जैसे ये अपना बांग्लादेश है मान लो, इधर से गंगा आई, इसका नाम क्या हुआ? मैंने आपको बताया था पद्मा। उधर से ब्रह्मपुत्र नदी आई, इसका नाम क्या हुआ? जमुना और पद्मा। और जब ये दोनों मिल जाएंगी ना, कौन सी? पद्मा और जमुना, तब इनका नाम मेघना हो जाएगा, मेघना। और मेघना भी कैसे होता है पता है? एक और नदी मेघना नदी है, वो ऐसे गिर रही होती है अपने यहाँ से ही निकल के, तो वैसे तो इसका नाम पद्मा रहता है यहाँ तो इस जगह पे तो, बट ये इसमें पद्मा नदी जब मेघना रिवर में आके मिल जाती है ना, ये है मेघना रिवर, ये मेघना रिवर है, ये वाली, ये जो है ना, ये इधर से ही निकलती है अपने बंगाल में से ही, तो ये इसमें आके मिल जाती है और फिर ये मेघना नाम से गिरती हैं। ये नहीं है कि यहीं पे नाम चेंज हो गया है इसका, ठीक है, ये भी माइंड में रखिए आप इसके। गंगा नदी किन किन राज्यों से होकर बहती है? हमने देख लिया था, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, वेस्ट बंगाल, इसके बाद अपना बांग्लादेश में। गंगा नदी यमुना नदी किस स्थान पर मिलती हैं? इलाहाबाद के अंदर मिलती हैं। गंगा नदी को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? पद्मा रिवर। गंगा नदी व ब्रह्मपुत्र नदी कौन से डेल्टा का निर्माण करती हैं? सुंदरवन डेल्टा, जो विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है। गंगा नदी कहाँ पर गिरती है? बंगाल की खाड़ी में गिरती है, एकदम क्लियर है। उत्तर दिशा की ओर से गंगा में मिलने वाली नदियां, उत्तर ऊपर की ओर है ना, ये गंगा है तो ऊपर वाला उत्तर है, तो कौन सी होंगी?
यमुना, राम, रामगंगा, ताप्ती, ये यमुना इसमें ना गलत है, ठीक है, ये गलत है इसमें यमुना, ये उत्तर दिशा की ओर से नहीं है, ये नीचे से मिलती, आती उत्तर दिशा की ओर से है यमुना, बट मिलती तो नीचे से है ना आके। रामगंगा, ताप्ती, गंडक, कोसी, घाघरा और सारे ठीक है। दक्षिण की ओर से चंबल, बेतवा, केन, सोन, क्लियर है एकदम। गंगा नदी जहां से निकलती है उस स्थान पर इसका क्या नाम है? भागीरथी नाम है। मैंने बताया था ना गोमुख, भागीरथी में गोमुख। एक गंगा नदी से मैदान में प्रवेश कहाँ करती है? हरिद्वार से करती है। मैदानी भाग पहला हरिद्वार ही तो है। और गंगा नदी भारत में किस राज्य से किस राज्य तक बहती है? उत्तर उत्तरांचल से पश्चिम बंगाल तक, उत्तर उत्तर ये है ना उत्तरांचल से, सॉरी ये उत्तराखंड से पश्चिम बंगाल तक जाती है ये, ठीक है, और फिर बांग्लादेश में चली जाती है। वही घुमा फिरा के पूछा है। और गंगा का नाम गंगा कब पड़ता है? बताया था ना, जब भागीरथी और अलकनंदा मिलते हैं लास्ट में देवप्रयाग पे, तब जाके इसका नाम गंगा पड़ता है। उससे पहले तो अलकनंदा नाम होता है इसका। और लास्ट क्वेश्चन इसका, जो गंगा नदी पे प्रमुख बांध कौन कौन से बने? एक तो फरक्का बांध पश्चिम बंगाल में, फरक्का बांध याद रखना, बांग्लादेश से मात्र 10 किलोमीटर दूर है। इसे हिंदुस्तान कंस्ट्रक्शन कंपनी ने बनाया था। इस बांध का निर्माण कोलकाता बंदरगाह को गाद से मुक्त कराने के लिए बनाया गया था, ठीक है। और इसके बाद टिहरी बांध, गंगा की सहायक नदी भागीरथी उत्तराखंड में स्थित है, भागीरथी पे है, ठीक है, टिहरी बांध। और भीमगोंडा बांध हरिद्वार में स्थित है। ये तीनों बांध गंगा नदी या उसकी सहायक नदियों पर स्थित हैं, तो आप इन तीनों को याद रखिए। I hope आपको गंगा नदी के बारे में काफ़ी नई सब चीज़ें सीखने को मिली होंगी और आपके एकदम क्लियर हो गई होंगी चीज़ें। सो वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और इसको शेयर करें ताकि और लोग भी इसका फ़ायदा उठा सकें, क्योंकि मैप के द्वारा इतना अच्छे से आ, मेरे हिसाब से आपके माइंड में सेट हो गया होगा। अगर अच्छा लगा हो तो कमेंट करके ज़रूर से ज़रूर बताएं, और कोई आपको कन्फ्यूज़न हो, कोई दिक्कत हो तो आप कमेंट करके मेरे से पूछ सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, क्योंकि पढ़ेंगे तो दिक्कत भी आएंगी, गलतियां भी होती हैं, सारी चीज़ होती हैं, परफेक्ट कोई नहीं है। तो मिल बांट के सारी चीज़ें हम अच्छे से सीख लेंगे। और दूसरी बात, आगे की नदियां हैं उनको भी हम इसी फ्लो में इसी तरीके से बहुत अच्छे से करने वाले हैं। ब्रह्मपुत्र है, सिंधु नदी है, बाकी भी हैं नदियां, तो सारी नदियां बहुत अच्छे से सीखने वाले हैं। सो आपने, अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो पहले की वीडियो भी देख लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। चलो दोस्तों, अभी ज़्यादा टाइम नहीं लेते हैं। जय हिंद।